सब्सक्राइब करना है और जो आग के फुट बेर से जो जो भी आप पहन कर गएते हैं उसको अंदर नहीं लाना है और सीधे वाश्रूम में जाके हैंड बॉट करना है क्या करना है है ठीक है बटा चलिए हम हम थोड़ी सी बढ़ाई की बात करते हैं बढ़ाई की बात में यह है कि अभी हापको एक बैने वीडियो भी बेशन भी जिसमें की हमारी 1 से लेके 100 तक पूरी counting complete हो चुकी है, ठीक है, अब हम क्या याद करेंगे, spellings याद करेंगे, numbers की spelling याद करेंगे, तो वो हम numbers की spelling, आपको एक वीडियो हम भे चुके हैं, और हमारे याद करेंगे, तो उनको हम कैसे याद करेंगे, इसका वीडियो में एक आपको 1 से लेके 5 तक का डाग दिया है, ठीक है? अब 6 to 10 वाला आज हम फिर से आज हम आगे का याद करेंगे, ठीक है? लेके उससे पहले जो हम करते हैं, जो मैं आपको हमेशा बोलती हूँ, क्या है? कि हमें पहले शुरू करने से पहले जो हम याद कर चुके हैं, जो हम सीख चुके हैं, उसका रिवीजन हमको मस्ट है, उसका रिवीजन हमको करना ही है, इसलिए मैं भी अभी आपके साथ में जो हम पहले पुराना सीख चुके हैं, उसका रिवीजन करेंगे, उसके बाद में हम आगे का new सीखेंगे, ठीक है, और आपको rhymes सी बहुत अच्छे-ची rhymes भेज रहे हैं याद करके, बहुत अच्छी बात है, आपको rhymes तो याद करना ही है, हिंदी वाली भी और English वाली भी, ठीक है, और जो बिटा आपको worksheet दी जाती है, वो आपको मैस का अगर worksheet है, तो मैस की copy मे करना है, और अगर English का worksheet है, तो आपको English की copy में करना है, ठीक है, उसको देख कर छोड़ता नहीं है, और जब आपको कर लेते हैं, तो उसको एक click, photo click करके, उसे आपको मुझे दिखाना है, ठीक है ना, आप simply देख लेते हैं, बहुत सारे बच्चों की worksheet नहीं आ रही है, का आता रहता है, तो प्लीज, अगर आपको देखते हैं उसको, worksheet को देखते हैं, तो आप उसको, कहां करना है आपको, आपकी copy में, note book में आपको से करना है, और जब आपको complete हो जाता है, तो आप उसको click करके मुझे दिखाना है, ठीक है पीटा, इन चीजों का धियान दखन करना है, आज भी जो मैंने आपको एक, जो वीडियो भेजूंगी, उसमें भी मैंने, वर्कशिट डाली हुई है, आपको उसकी भी practice करना है, और जैसे math का है, तो इसे आपको किस note book में करना है, math के note book में करना है, ठीक है, आपको वर्कशिट तो हज़ाल में complete करना ही है, क्य अगर आप उसका print out निकालवा लेते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, अगर print out नहीं निकलवा पाते हैं, तो घर में मपी से या डेडी से, भाहिया से, दीदी से, किसी से भी अपनी copy में बनवा लेजिए, और उसकी practice करें, ठीक है बटा, चलिए, आज हम सीखें, पहले हम आगे का सीखें, ठीक है, चलिए दिखते हैं, आज आपको हम क्या दिखाने वाले है, ये हमारा क्या है, रिवीजन है, इसको हम रिवाइस करेंगे, ठीक है, अभी जैसे हमने पहले सीख चुके हैं हम, ये कौन सा नंबर है, नंबर वन, कौन सा नंबर है बिटाईए, नंबर वन, तो इस नंबर को हमें करने के लिए, इस नंबर को ये नंबर है, जो हम पहले सीख चुके हैं, अब इसका नेम, इसका नेम क्या है, ठीक है, तो वन, आइस्क्रीम, वन, फुटबॉल, एंड वन, कैट, ठीक है, सारी चीजहें कैसे हैं, वन, वन, वन तो ये नंबर हो गया, वन, आब इसका नेम, जैसे फुटबॉल की भी स्पैल्इं होती है, cat की भी spelling है, ice cream की भी spelling है इसी तरीके से ये one की अपनी spelling है और क्या spelling हमने क्या याद किया था? O, N, E, one ठीक है? तो आपको भी इसको याद करना है और जब हम लिखेंगे तो बोल-बोल कर लिखेंगे दूसरी रिखते हैं Two rabbits, two elephants ठीक है? तो ये कौन सा नंबर हो गया यहाँ पर? नंबर two, ठीक है? अब इसकी spelling क्या है? T, W, O, two T, W, O, two ठीक है? Two rabbits, two baby elephants and this is the number of two अब इसका name क्या होगा? इस प्लिंग क्या होगी? T, W, O, two जब भी लिखेंगे तो बोल कर लिखेंगे ठीक है? ये, ये क्या है? आइस्क्रीम, how many ice cream is there? Three, one, two, three How many dogs is there? One, two, three So this is the number three This is the number three अब इसकी spelling क्या है? T, H, R, double, E T, T, H, R, double, E जहांपे दो लेटर, same letters, एक जैसे लेटर साथ में रहते हैं उनकों बोलते हैं, ठीक है? E, E भी कुछ लोग बोलते हैं लेकिन इसको सहीं प्रणाउंस कैसे करेंगे? T, H, R, double, E, three यह, bottles क्या है? Bottles How many bottles is there? One, two, three, four Four bottles यह क्या है? Fence How many fence? One, two, three, four Four fence Butterfly One, two, three, four How many butterflies is there? Four So, this is the number of four ठीक है? यह काँ सा नंबर है? Four So, what is the spelling of four? F, O, U, R F, O, U, R Four F, O, U, R, Four Five These are chairs One, two, three, four, five Five chairs One, two, three, four, five Five toffees One, two, three, four, five Five ducks So, this is the number of five Five And, what is the spelling of five? F, I, V, E Five F, I, V, E Five यहां तक हम लास्ट वीडियो में देख चुके थे और लर्ण भी कर चुके थे, है ना? चलिए अब हम इसके आगे से सीखेंगे Five के बाद क्या आता है? Six Very good So, this is six What is this? What these are? Umbrellas How many umbrellas are here? One, two, three, four, five, six umbrellas And, what is this? What these are? These are बताईए जल्दी से आप लोगों पता है क्या है यह? यह है केक क्या है? केक One, two, three, four, five, six How many pieces is here? Six pieces ठीक है? So, this is the number of Six Six And, what is the spelling of six? S-I-X S-I-X Six S-I-X Six आप जभी वीडियो देनते हैं तो आपको भी इसे बोलना जाना है एक बाद फिर से रेपीट करें मेरे साथ में S-I-X Six आप रसे इस विच नमबर विलका? Seven Very good यह हैं Buckets क्या है? Colored buckets How many buckets are here? One Two Three Four Five Six Seven How many buckets is here? Seven buckets And what is these are? These are crayons ठीक है? आप लोग इनको यूस करते हैं न? चलिए देखते हैं One Two Three Four Five Six And Seven How many? Cleons is here Seven So this is the number of Seven And what is the spelling of seven? S-E-V-E-N Seven फिर से बोलिए S-E-V-E-N Seven यह आपको spelling आपके लिए ड्यू हैं लेकिन इसके लिए थोड़ा से practice करेंगे तो आपको यह याद हो जाएंगे एक बाद फिर से repeat करते हैं One second We will repeat S-E-V-E-N Seven After seven Which number will come? Eight Very good देखी कितने सारे बलूस है यहाँ पर है चलिए काम करते हैं One Two Three Four Five Six Seven And Eight How many बलूस है यहाँ? Eight What is What is this? These are These are Pancels Pencil से क्या करते हैं आप लो? लिखते हैं चलिए काम करते हैं One Two Three Four Five Six Seven Eight How many pencil here? Eight So this is the number of Eight And what is the spelling of eight? E I G E H T Eight एक बार फिर से रिपीट करेंगे Once again we will repeat E I G H T Eight ठीक है? After eight Which number will come? Nine Nine Oho So many flowers is here Okay चलिए कांट करते हैं One Two Three Four Five Six Seven Eight And Nine Nine Kितने flowers हैं? Nine Very good These are Stars So many stars is here Can you count? Yes We can Count Chalिए One Two Three Four Five Six Seven Eight Nine How many stars is here? Nine So This is the number of Nine And what is the spelling of nine? N I N E Nine Once again we will repeat N I N E Nine Jambhi हम लिखेंगे इनको बोल कर लिखेंगे तो nine की spelling क्या है? याद हुई क्या? नहीं चले फिर स्याद करते हैं N I N E Nine It's so easy You can learn very easily After nine Last number is Ten देखें यहाँ पर कितनी सारी beautiful pictures हैं है न क्या है यह? Spoons And fork ठीक है? चले काउंट करते हैं One Two Three Four Five Six Seven Eight Nine Ten और यह क्या है? Teddy bears यह आपके पास में है ना घर में? देखें कितने सारे हैं काउंट करते हैं One One Two Three Four Five Five Six Seven Eight Nine Ten How many Ten How many teddy will you hear? Ten And this is the number of Ten And what is the spelling of ten? T T E E And Ten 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 एक बाद फिर से repeat करेंगे हम लोग Five तक हमारा हो गया था Six तक करेंगे Eight Eight What is the spelling of eight? E I G H T Eight Nine N I N E Nine Ten T E N Ten ठीक है? यह आपको याद करना चलिए अब मैं आपको दिखाती हूं Worksheet क्या लिखा है? Match the number names with the pictures यहाँ पे कुछ spellings हैं लेकिन वो sequence में नहीं है आगे पीछे हैं ठीक है? सफल हो रही है और यहाँ पे कुछ pictures बनी हुई है यहाँ पे names लिखे हुए हैं और यहाँ पे pictures बनी हुई हैं आपको pictures को count करना है count करके उसको spelling से match करना है सबसे first वाला में आपको बताती हूँ देखिये यहाँ पे हम pictures को count करेंगे यह क्या है? What is this? These are butterflies क्या है यह? Butterflies हैं अब हम इनको count करते हैं चलिए count करेंगे मेरे साथ मैं one, two कितनी butterfly है? two तो अब यहाँ पे हम spelling of two ढूड़ेंगे यह क्या है? o, n, e, one नहीं है, butterfly कितनी है? two है f, i, v, e, five five भी नहीं चाहिए t, w, o, two two, yes तो हम butterfly को किस से match कर देंगे? two से ठीके? इसी तरीके से आपको यह lady bulbs है यह cups है और यह fish and these are trees आपको जितने भी pictures हैं उनको count करना है count करने के बाद में उनको, उनकी spelling से हमको match करना है यह तो होगे हमारा one से लेके five तर आप next worksheet में भी मैंने six to ten का किया है six to ten का किया है इसी तरीके से आपको umbrellas हैं यहाँ पर आपको count करना है और उनको उनकी spelling के साथ में match करना है यहाँ पर भी मैं आपको एक दिखा देती हूँ one, two, three, four, five, six six क्या है? six umbrellas तो six की spelling हमको सर्च करना है seven, ten ten, nine, nine लेकिन हमको पहुंस अचे यह number six six, तो six, six तो यहाँ पर क्या करेंगे हम इस umbrellas को किसके साथ मैच कर देंगे? six के साथ ठीके, इसी तरीके से आपको सारी pictures को spelling के साथ में match करना है सारी spelling को pictures के साथ में match करना है ठीके बटाब तो आप इसको इसको आपको करना है सिर्फ देख कर छोड़ना नहीं है इसको आपको पूरा complete करना है complete करके आप मुझे जरूरी नहीं आप यही pictures बनाए आप कोई से ही pictures easy picture जो ममा आसानी से बना सकती है वो pictures को ममा से बनवा लिजएगा और spelling को आप खुद लिखिएगा और उसके साथ में फिर match करेगा ठीक है वेटा अगर आप यह practice करेंगे तो आप बहुत जल्दी सीख जाएगे ठीक है तो आपने देखा अभी हमने 1 से लेके 5 तक की spelling याद की थी और आज हमने 6 तू 10 तक की spelling याद की है तो यह सारी spelling आप हमारी complete हो गई है 1 से लेके 10 तक की इतनी हमको spelling याद करना है बहुत सारी spelling आपको याद नहीं करना है ठीक है तो पहले 1 से लेके 5 तक की spelling आप याद कर लेजिए, उसके बाद में 6 to 10 तक की याद कर लेगे और जो मैम ने वरक्षीट दी है, उस वरक्षीट को आपको complete करना है अपनी match की notebook में ठीक है, अब आते हैं हम pictures पे, pictures जरूरी नहीं है, जो मैम ने बनाई है, वहीं आप बनाएं, OECV, easy pictures ममा से बनवा सकते हैं, और उसको spelling से match करना है, और match कब कर पाएंगे, जब आप spellings याद कर लेगे, ठीक है, आप spellings याद कर लेगे, तो फिर आप खुद ही बना लेगे, ममा की जुरूरत आपको नहीं पड़ेगे, सबसे पहले जब वरक्षीट कम्प्रीट करने से पहले क्या करना पड़ेगा, इसको याद करना पड़ेगा, ठीक है, तो spelling याद करिएगा, इसको याद करने के बाद में, वरक्षीट है, उसको कम्प्रीट करिएगा, कॉप्पी में, और मेरे पास में भेजिएगा, ठीक है बटा, चले मिलते हैं नेक्स मीटिंग में, बाई बटा, साही राम.